दोस्तों, स्वागत है आपका। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप Phonepe में अपना जो primary bank account है उसको नए मेथड से कैसे चेंज कर सकते हो। इससे पहले जो मेथड था वो अलग था, लेकिन अब चूंकि Phonepe एप्लीकेशन में नया अपडेट आ गया और उस अपडेट के बाद से वो जो मेथड है वो चेंज हो चुका है। तो इस वीडियो में हम आपको इस बारे में डिटेल में बताने वाले हैं। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अगर ऐसे और भी वीडियोज़ देखना चाहते हो हमारे चैनल Gds खबर को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ ही साथ बेल वाला आइकन को दबा करके ऑल वाला ऑप्शन भी जरूर सेलेक्ट कर ले, ताकि आपको हमारे द्वारा बनाए गए ऐसे जितने भी वीडियोज़ होते हैं उनकी जो भी जानकारी वो सबसे पहले मिल जाए। अब बेसिकली आप सभी को पता होगा कि यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में Phonepe जो एप्लीकेशन है उसको ऑन करना होगा। जैसे ही आप Phonepe एप्लीकेशन को ऑन करोगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि आपका जो Phonepe एप्लीकेशन है वो अपडेटेड होना चाहिए और अगर आपका Phonepe एप्लीकेशन अपडेटेड नहीं है तो आप उसे पहले अपडेट जरूर कर लीजिए। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर ये जो है इस तरीके का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जो ये वाला लोगो दिखाई दे रहा है यहाँ पर या तो आपका फोटो दिखाई दे सकता है अगर वो जीमेल से अटैच है तो, और अगर वो जीमेल से अटैच नहीं है तो उस केस में इस तरीके से यहाँ पर आपको कुछ लोगो दिखाई दे रहा होगा। आपको सिंपली क्या करना है, उस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लोगो पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने लोड होने के बाद कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो आ जाएगा। आपको यहाँ पर ये देखने को मिल रहा होगा और यहाँ पर आपको जो पेमेंट मेथड्स लिखा हुआ दिखाई दे रहा है यहीं से हमारा काम होने वाला है। तो यहाँ पर आपको सिंपली यहाँ पर जो लिखा हुआ है ये प्राइमरी ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। अब मैं यहाँ पर क्या करना है कि हमारा जो primary account है, जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पर दो primary अकाउंट्स आपको देखने को मिल रहे हैं। तो अब मैं सिंपली यहाँ पर जो primary account है उसको चेंज करूंगा। तो आपको यहाँ पर जितने भी आपके बैंक अकाउंट्स जुड़े हुए हैं, जनरली बहुत सारे जो लोग होते हैं उनके एक से ज़्यादा जो बैंक अकाउंट्स है वो Phonepe एप्लीकेशन में जुड़े होते हैं और ऐसे केस में अगर एक अकाउंट में पैसा नहीं हो तो वो दूसरे अकाउंट से भी ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं। जनरली primary account का मतलब ये होता है कि आपकी यूपीआई आईडी से जो भी पेमेंट्स होगी वो उसी अकाउंट के अंदर आएगी। तो यहाँ पर ऐसे में primary account जो है वो सही primary account सेट करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो जाता है, जिससे कि आप आपका जो डिजायर्ड बैंक है उसके अंदर आपकी जो पेमेंट है वो हासिल कर सकते हो। तो सिंपली आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो भी आपका बैंक हो सबसे पहले तो आपको उस बैंक को लिंक करना हो। लिंक करने का जो प्रोसीजर है वो आपको पहले से ही पता होगा और अगर नहीं पता है तो हमने उस बारे में भी वीडियो बना रखा है। अब सिंपली आपको जो भी बैंक अकाउंट अपना primary account बनाना है आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर जो ऑप्शन आएंगे उसमें से उसको सेलेक्ट करना होगा। जैसे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया अब आपके सामने कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो आ जाएगा और यहाँ पर जैसे आपको ये जो इंटरफेस है देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर एक जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा जिसमें लिखा हुआ है सेट एज प्राइमरी। अगर आप इस वाले ऑप्शन पर टिक करोगे तो उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएगा। आप इसको पढ़ सकते हो और ये आपसे कंफर्म करने के लिए मांग रहा है। आपको सिंपली यहाँ पर इस पर कंफर्म करना पड़ेगा। जैसे ही आप इसको कंफर्म करोगे उसके बाद यहाँ पर ये जो primary account है ये आपका सेट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि ये वाला जो बैंक अकाउंट है ये प्राइमरी बन चुका है और यहाँ पर नीचे प्राइमरी भी लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आप अपना जो primary account है वो Phonepe के अपडेटेड वर्जन में चेंज कर सकते हो। आपको ये जो जानकारी है कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। ऐसे और भी वीडियोस अगर आप देखना चाहते हो हमारे चैनल Gds खबर को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।